हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखाने वाले हैं एक और नई लोकेशन। इस समय हम आए हैं अमरोहा जिले के अंदर। अमरोहा जिले में मोहम्मद शमी का गांव है, उनका बचपन का घर उसी गांव में बना हुआ है। 2023 वर्ल्ड कप में मोहम्मद शमी ने न्यूजीलैंड के खिलाफ सात विकेट लेकर जो कारनामा किया था, टीम इंडिया को फाइनल में पहुंचाया था, उसकी खुशी में योगी सरकार ने उनके गांव में एक मिनी स्टेडियम बनाने का फैसला किया था। आप मेरे सामने देख रहे हैं, ये वो लोकेशन है जहाँ पर मिनी स्टेडियम बनाया जाएगा। इसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं और ये लोकेशन हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों, ये मिनी स्टेडियम मैं आपको दिखाता हूँ और इस लोकेशन के बारे में मैं आपको विस्तार से बताता हूँ। आइए इसकी पूरी जानकारी मैं आपको देता हूँ। आइए मेरे साथ आइए, मैं आपको मिनी स्टेडियम दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं, ये लोकेशन है अमरोहा जिले के अंदर। यहाँ पर बनाया जाएगा मिनी स्टेडियम। दिल्ली लखनऊ हाईवे से तीन किलोमीटर दूर जो है विकासखंड के सहसपुर अलीनगर गांव में मोहम्मद शमी भाई का परिवार रहता है। मोहम्मद शमी भाई का फार्म हाउस भी हाईवे के किनारे बना हुआ है। मोहम्मद शमी भाई भी अक्सर यहाँ आते रहते हैं। एक दिन अधिकारियों की टीम मोहम्मद शमी भाई के गांव पहुंची। टीम ने गांव के ही ग्राम पंचायत के प्रधान और अन्य लोगों से बात की। स्टेडियम के लिए कई हेक्टेयर भूमि भी चिन्हित कर ली। स्टेडियम के अंदर ओपन जिम, रनिंग ट्रैक और एक मिनी क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा। शासन से अनुमति मिलने के बाद स्टेडियम का निर्माण शुरू कर दिया जाएगा। जिला अधिकारी ने बताया है कि राज्य सरकार ने मिनी क्रिकेट स्टेडियम के लिए बीस जिलों का चयन किया था, जिसमें अमरोहा जिला भी शामिल है। गांव वालों का कहना है कि स्टेडियम के उद्घाटन के लिए मोहम्मद शमी को बुलाया जाए, जो कि गांव वालों की पहली पसंद है। मोहम्मद शमी के शानदार प्रदर्शन से उनका गांव दुनिया भर में लोकप्रिय हो गया और उनके गांव वाले भी बहुत खुश हैं। गांव वालों का कहना है कि स्टेडियम का नाम मोहम्मद शमी के नाम पर रखा जाए। उत्तर प्रदेश सरकार का मुख्य उद्देश्य ये है कि यहाँ पर मिनी स्टेडियम बनेगा तो अमरोहा जिले से आने वाले वक्त में कई प्रतिभाशाली खिलाड़ी निकल कर आएंगे। वर्ल्ड कप में अच्छे प्रदर्शन की वजह से हाल में ही मोहम्मद शमी को अर्जुन पुरस्कार से भी नवाजा गया था। वर्ल्ड कप 2023 में मोहम्मद शमी को कौन भूल सकता है। आपको बता दें, 2023 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ सात विकेट लेकर टीम इंडिया को फाइनल में पहुंचाने की राह को आसान बनाया था। इसी खुशी में मुख्यमंत्री योगी जी ने मोहम्मद शमी को खेल को देखते हुए अमरोहा में मिनी स्टेडियम बनाने का फैसला किया है। यही वो लोकेशन है जहां पर क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा। आने वाले समय में यहां पर तरक्की काफ़ी हो जाएगी। उनके शानदार प्रदर्शन से खुश होकर उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने मोहम्मद शमी को एक ऐसा तोहफा दिया है जिसे वह कभी नहीं भूल पाएंगे। योगी सरकार ने मोहम्मद शमी के पैतृक गांव अमरोहा के सहसपुर अलीनगर में मिनी क्रिकेट स्टेडियम बनाने का ऐलान कर दिया है। यहीं पर इसी ग्राउंड में इसी लोकेशन पर बनाया जाएगा एक खूबसूरत मिनी क्रिकेट स्टेडियम, जिसके अंदर काफ़ी अच्छी सुविधाएं होंगी। देख सकते हैं यहाँ पर मॉर्निंग टाइम में लड़के सरकारी नौकरी के लिए तैयारी करते हैं, रनिंग करते हैं और क्रिकेट भी खेलते हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि कब इस ग्राउंड पर मिनी क्रिकेट स्टेडियम का काम शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसी ही लोकेशन देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली लोकेशन पर, तब तक के लिए धन्यवाद।